हेलो फ्रेंड्स, गुड इवनिंग, स्वागत है आप सबका SHIVKRUPA CLASSES पर। दोस्तों इस वीडियो में हम लोग RPF Constable व SI Exam 2024 के शिफ्ट में पूछे जा सकने वाले मोस्ट इंपॉर्टेंट सिलेक्टेड प्रश्नों को सॉल्व करेंगे। दोस्तों ये सारे क्वेश्चन हमारे आपके एग्जाम में पूछे जाने वाले प्रश्नों के सभी टॉपिक्स, प्रश्नों के लेवल व प्रश्नों के ट्रेंड्स, इसके अलावा दोस्तों आपके प्रीवियस ईयर एग्जाम्स के प्रश्नों को पूरी तरह से एनालाइज करके बनाया गया एक मोस्ट इंपॉर्टेंट वीडियो है। तो दोस्तों आप लोग इन्हें कॉन्सेंट्रेट होकर सॉल्व करें, क्वेश्चंस कम सॉल्व होने पर पुनः प्रश्नों का रिवीजन करें ताकि RPF Constable व SI Exam 2024 में आप लोग जीके जीएस व करंट अफेयर्स के टॉपिक से अच्छे से अच्छा स्कोर कर सकें। ध्यान रखें दोस्तों आपके एग्जाम में जीके जीएस व करंट अफेयर्स का अच्छा खासा वेटेज है, 50 क्वेश्चन आपके यहाँ से पूछे जाएंगे। तो चलिए दोस्तों ज़्यादा समय न लेते हुए हम लोग इन सभी मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्नों को सॉल्व करना शुरू करते हैं। दोस्तों क्वेश्चन नंबर वन है हमारा, भारत के नए मुख्य चुनाव आयुक्त कौन बने हैं? करंट का मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, बिल्कुल आपके ट्रेंड में है, आपके लेवल में है। क्वेश्चन है हमारा, भारत के नए मुख्य चुनाव आयुक्त कौन बने हैं? करेक्ट आंसर होगा राजीव कुमार। अब चूंकि दोस्तों करंट से हमारा क्वेश्चन आया हुआ है तो इस टॉपिक से जितने भी क्वेश्चंस बनते हैं अधिकांश प्रश्नों को हम लोग यहीं पे कवर करेंगे। यही हमारे प्रिपरेशन की स्ट्रेटजी है दोस्तों कि जिस भी टॉपिक्स को हम लोग उठाएंगे उस टॉपिक्स के अधिकांश प्रश्नों को पूरे एक्स्ट्रा फैक्ट के साथ वहीं पे कवर करेंगे। ध्यान दीजिएगा दोस्तों, आप लोग सारे फैक्ट सिलेक्ट रखे गए हैं। पहला पॉइंट है हमारा, राजीव कुमार भारत के नए मुख्य चुनाव आयुक्त नियुक्त किए गए हैं। भारत निर्वाचन आयोग की स्थापना हुई थी 25 जनवरी 1950 को। मुख्यालय इसका नई दिल्ली में है और इस समय उप चुनाव आयुक्त अजय भादु हैं। कौन है? अजय भादु हैं। थोड़ा सा नोट देखेंगे, मार्च 2024 में ज्ञानेश कुमार और सुखबीर सिंह संधू को चुनाव आयुक्त नियुक्त किया गया है। पूरी तरह से ध्यान रखेंगे। तो मुख्य चुनाव आयुक्त कौन है दोस्तों? राजीव कुमार हैं। उप चुनाव आयुक्त अजय भादु हैं और दोस्तों ज्ञानेश कुमार व सुखबीर सिंह संधू को चुनाव आयुक्त नियुक्त किया गया है। पूरी तरह से हर फैक्ट को ध्यान रखेंगे। अगला क्वेश्चन है हमारा, भारतीय दूरसंचार नियामक प्राधिकरण यानी कि ट्राई के नए अध्यक्ष कौन बने हैं? करेक्ट आंसर होगा अनिल कुमार लाहोटी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय ओलंपिक संघ यानी कि आईओसी के सीईओ कौन बने हैं? करेक्ट आंसर होगा रघुराम अय्यर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, इसी से मिलता जुलता है, भारतीय ओलंपिक संघ यानी कि आईओसी की अध्यक्ष कौन बनी है? तो पीटी उषा है, यानी कि पीटी उषा अध्यक्ष हैं और सीईओ रघुराम अय्यर हैं। अगला क्वेश्चन हमारा, केंद्रीय माध्यमिक शिक्षा बोर्ड यानी कि सीबीएसई के नए अध्यक्ष कौन बने हैं? तो राहुल सिंह हैं। कौन है? राहुल सिंह है। आगे बढ़ेंगे हम लोग। अगला क्वेश्चन है दोस्तों हमारा, सशस्त्र सीमा बल यानी कि एसएसबी के नए महानिदेशक कौन बने हैं? दलजीत सिंह चौधरी हैं। पूरी तरह से ध्यान रखेंगे, आपके एग्जाम के लिए एक एक क्वेश्चन यहाँ पे सुपर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, केंद्र सरकार ने सोलहवें वित्त आयोग का अध्यक्ष किसे नियुक्त किया गया है? तो डॉक्टर अरविंद पनगड़िया को। किन्हें? डॉक्टर अरविंद पनगड़िया को। थोड़ा सा नेट देखेंगे, पंद्रहवें वित्त आयोग के अध्यक्ष एन के सिंह थे, पूरी तरह से अपडेट रहेंगे यहाँ से भी। वित्त आयोग एक संवैधानिक संस्था है, ये भी ध्यान रखेंगे। जैसे कि दोस्तों हमारा चुनाव आयोग हो गया, संघ लोक सेवा आयोग हो गया, राज्य के लोक सेवा आयोग हो गया, ये सारे संवैधानिक संस्थाएं हैं। लेकिन हम लोग बात करें दोस्तों जैसे हमारा योजना आयोग हो गया, बार बार पूछा था, एक संवैधानिक संस्था नहीं है, तो इसको भी पूरी तरह से ध्यान रखेंगे। संविधान के अनुच्छेद 280 के तहत इसका प्रावधान किया गया है, पूरी तरह से ध्यान रखेंगे। वित्त आयोग यानी कि फाइनेंस कमीशन का दोस्तों गठन अनुच्छेद 280 के अंतर्गत किया गया है। लास्ट पॉइंट है यहाँ से, केंद्र और राज्यों के बीच पैसा कितना बटेगा, कैसे बटेगा, इसकी देखरेख करना वित्त आयोग का कार्य है। पूरी तरह से आप लोग अपडेट रहेंगे। आगे बढ़ते हैं हम लोग। अगला क्वेश्चन दोस्तों हमारा करंट से क्या है, भारत के पहले दलित मुख्य सूचना आयुक्त यानी कि सीआईसी कौन बने हैं? भारत के पहले दलित मुख्य सूचना आयुक्त चीफ इंफॉर्मेशन कमिश्नर कौन बने हैं? हीरालाल सामरिया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, रिसर्च एंड एनालिसिस विंग, आप लोग नाम सुने होंगे, रा भारत की खुफिया एजेंसी है। रिसर्च एंड एनालिसिस विंग के नए प्रमुख कौन बने हैं? तो रवि सिन्हा है। अगला क्वेश्चन है हमारा, रेलवे बोर्ड की पहली महिला अध्यक्ष और सीईओ कौन बनी है? तो जया वर्मा सिन्हा है। कौन है? जया वर्मा सिन्हा। थोड़ा सा नोट देखेंगे, भारतीय रेलवे की स्थापना 16 अप्रैल अठारह सौ तिरपन को हुई थी। मुख्यालय इसका नई दिल्ली में है। वह वर्तमान में रेल मंत्री कौन है? अश्विनी वैष्णव है। पूरी तरह से आप लोग अपडेट रहेंगे। आगे बढ़ते हम लोग। अगला क्वेश्चन है दोस्तों हमारा, नेशनल ग्रीन ट्रिब्यूनल यानी कि एनजीटी, फुल फॉर्म भी ध्यान रखेंगे, आपके एग्जाम में बराबर पूछा जाता है कि नए अध्यक्ष कौन बने हैं? जस्टिस प्रकाश श्रीवास्तव हैं। नेक्स्ट है, रक्षा मंत्रालय के नए महानिदेशक कौन बने हैं? तो समीर कुमार सिन्हा है। अगला क्वेश्चन है, सीमा सड़क संगठन यानी कि बीआरओ के अट्ठाईसवें महानिदेशक कौन बने हैं? तो रघु श्रीनिवासन है। वह रेलवे सुरक्षा बोल सुरक्षा बल सेवा यानी कि आरपीएफएस के नए महानिदेशक कौन बने हैं? तो मनोज यादव हैं। पूरी तरह से आप लोग अपडेट रहेंगे। अगला क्वेश्चन है हमारा, भारतीय तटरक्षक बल यानी कि आईसीजी के पच्चीसवें महानिदेशक कौन बने हैं? राकेश पाल है। नेक्स्ट है दोस्तों, भारत के नए चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ यानी कि सीडीएस कौन बने हैं? तो अनिल चौहान है। अगला हमारा केंद्रीय अन्वेषण ब्यूरो यानी कि सीबीआई के नए निदेशक कौन बने हैं? तो प्रवीण सूद हैं। कौन है? प्रवीण सूद हैं। थोड़ा सा नोट देखेंगे, सीबीआई का फुल फॉर्म होता है सेंट्रल ब्यूरो इन्वेस्टिगेशन। स्थापना इसकी हुई थी एक अप्रैल उन्नीस को और मुख्यालय इसका नई दिल्ली में है। पूरी तरह से अपडेट रहेंगे, एक एक क्वेश्चन यहाँ से आपके एग्जाम के लिए सुपर है। तो ये थे दोस्तों करंट के क्वेश्चंस जिनको हम लोगों ने एक साथ कवर किए हैं। आगे बढ़ते हैं दोस्तों, थोड़ा सा पीडीएफ के बारे में बात करेंगे, पुनः हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलेंगे। ध्यान दीजिएगा, चार पीडीएफ यहाँ पे हमारा लगा हुआ है, लेकिन हम लोग सबसे पहले RPF Constable/SI Exam 2024 के बारे में ही बात करेंगे, जिसका यहाँ पे हम लोग प्रिपरेशन कर रहे हैं।
दोस्तों इसमें जो आपका पाठ्यक्रम है आपका पूरा जीके, जिसमें आपका हिस्ट्री, जियोग्राफी, इकानमी व पॉलिटी के आपके आएंगे, पूरा विविध का चैप्टर्स आएगा, आपका जीएस यानी जनरल साइंस आएगा और करंट अफेयर्स। इनके पूरे पाठ्यक्रम को टोटल 25 पीडीएफ के जरिए कंप्लीट किया जा रहा है। पेड फीस इसकी हंड्रेड रुपीज़ रखी गई। व्हाट्सअप नंबर आप लोगों के सामने है, जहां पे आप लोग मैसेज कर कर पीडीएफ ले सकते हैं। ये एग्जाम के लिए पूरी तरह से सक्सेसफुल रहेगा, जैसे कि हमारा जीडी का गया है। दूसरा पीडीएफ दोस्तों हमारा बिहार एसएससी और बिहार पुलिस कांस्टेबल का कंबाइन लगा हुआ है। इसमें जो आपका पाठ्यक्रम है आपका जीके, आपका पूरा जीएस, जनरल साइंस, अच्छा खासा वेटेज है, आप लोग जानते हैं। 25 क्वेश्चन वहीं से पूछे जाएंगे। आपका करंट अफेयर्स बिहार स्पेशल में स्टेटिक व करंट, इनके पूरे पाठ्यक्रम को टोटल 25 पीडीएफ के जरिए कंप्लीट किया गया। पेड फीस इसकी हंड्रेड रुपीज़ रखी गई। व्हाट्सअप नंबर आप लोगों के सामने है। यूपी पुलिस कांस्टेबल एग्जाम आप लोग जानते हैं, इसमें जो आपका पाठ्यक्रम आपका पूरा जीके आएगा, आपका पूरा विविध का चैप्टर्स आएगा, आपका जनरल साइंस आएगा, करंट अफेयर्स आएगा, सामान्य हिंदी आएगा, यूपी स्पेशल में आपका स्टेटिक व करंट आएगा। इनके पूरे पाठ्यक्रम को टोटल 40 पीडीएफ के जरिए कंप्लीट किया गया है। पेड फीस इसकी हंड्रेड रुपीज़ रखी गई। व्हाट्सअप नंबर आप लोगों के सामने। लास्ट हमारा एसएससी सीपीओ एसआई एग्जाम 2024 आप लोग जानते हैं, इसके पाठ्यक्रम का लगा हुआ है। इसमें जो आपका पाठ्यक्रम है आपका पूरा जीके, आपका पूरा जीएस और जन करंट अफेयर्स, इनके भी पूरे पाठ्यक्रम को टोटल 25 पीडीएफ के जरिए कंप्लीट किया जा रहा है। पेड फीस इसकी हंड्रेड रुपीज़ रखी गई। व्हाट्सअप नंबर आप लोगों के सामने है, जहां पे आप लोग मैसेज कर कर पीडीएफ ले सकते हैं। एक बात कहना चाहूँगा, जितने लोग दोस्तों पीडीएफ ले रहे हैं और ले चुके हैं, आप दोस्तों अच्छे खासे ढंग से इनका रिवाइज कीजिएगा। हो सके आप प्रिंट आउट जरूर निकलवाएं, पंच करें, अंडरलाइन लगा के स्टडी करें, पुनः एक बार रिवीजन जरूर करें। इतना आप कर लेते हैं तो कम से कम समय में पूरी तरह से अपने आप को इंटरटेन रखते हुए आपकी प्रिपरेशन अच्छे खासे ढंग से कंप्लीट हो जाती है। चलते हम लोग अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन है दोस्तों हमारा क्या, डूरंड कप किस खेल से संबंधित है? करेक्ट आंसर होगा फुटबॉल से। आप जानते हैं आपका ट्रेंडिंग टॉपिक है, बराबर आपके शिफ्ट में यहाँ से भी क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। जितने भी खेल से जुड़े हुए ट्रॉफियाँ हैं यानी कप हैं आपके एग्जाम में बराबर पूछे जाते हैं। तो क्वेश्चन हमारा रख दिया गया है, डूरंड कप किस खेल से संबंधित है? करेक्ट आंसर होगा फुटबॉल से। अब जितने दोस्तों आपके कप व ट्रॉफियों से संबंधित क्वेश्चन पूछे जाते हैं, एक सीट हमारी लगी हुई है, अगर आप इनको कंप्लीट कर लेते हैं तो यहाँ से ना आपके क्वेश्चन मिस होंगे और ना ही आपको तुक्का लगाना पड़ेगा। तो ध्यान दीजिएगा, एक तरफ दिया गया है कप एवं ट्रॉफियों के नाम, दूसरी तरफ संबंधित खेल के नाम दिए गए हैं। तो चलिए दोस्तों इस सीट को हम लोग पूरी तरह से कवर करना शुरू करते हैं। ध्यान दीजिएगा दोस्तों, सुपर सारे लगे हुए हैं आपके जितने भी फैक्ट से क्वेश्चन बनते हैं। पहला क्या है दोस्तों, थॉमस कप जो पुरुषों के द्वारा खेला जाता है, उबेर कप ये महिला के द्वारा खेला जाता है। उसके बाद है नारंग कप, सुदीरमन कप और कोनिका कप। ये सारे मोस्ट इंपॉर्टेंट हैं जो आपके एग्जाम में पूरे पूछे जाते हैं और ये सारे के सारे दोस्तों कप यानी कि ट्रॉफियाँ बैडमिंटन के खेल में दी जाती हैं। दूसरा है Durand cup most important, Rovers cup, FIFA विश्व cup, Santosh trophy, Nizam gold cup, Vittal trophy और मर्डेका कप, सारे के सारे मोस्ट इंपॉर्टेंट हैं जो कि फुटबॉल कप में दिए जाते हैं। किसमें? फुटबॉल खेल में दिए जाते हैं। फिर है दोस्तों Rogers cup, Miami Open, Wimbledon Open, Australian Open, French Open, US Open, आप लोग नाम सबके सुने हैं, ये सारे के सारे टेनिस खेल में दिए जाते हैं। आगे बढ़ते हम लोग।
अगला हमारा क्या दोस्तों, राइडर कप। क्या है? राइडर कप, वाकर कप और कनाडा कप, तीनों के तीनों मोस्ट इंपॉर्टेंट है जो कि गोल्फ में दिए आते हैं। किसमें? गोल्फ में दिए आते हैं। नेक्स्ट है एजरा कप, राधा मोहन कप और क्लासिक कप, तीनों के तीनों मोस्ट इंपॉर्टेंट है जो कि पोलो में दिए आते हैं। अब यहीं पे हम ऑप्शन रखेंगे, कोई मतलब नहीं निकलेगा। ऐसे क्वेश्चन ऑप्शन यानी विकल्प के थ्रू कभी भी याद नहीं हो सकते, केवल टाइम टेकिंग रहेगा और कंफ्यूजन क्रिएट होगा। अगला क्या है दोस्तों, Irani cup, Ranji trophy, Vijay Hazare trophy, Deodhar trophy, Duleep trophy, Ashes cup, Sharjah cup, C K Naidu trophy और मुश्ताक अली ट्रॉफी, सारे के सारे मोस्ट इंपॉर्टेंट है जो कि क्रिकेट में दिए जाते हैं। अगला है Beighton cup, Aga Khan cup, Azlan Shah cup, Dhyan Chand cup, Stanley cup, Lady Ratan Tata trophy, Scindia gold cup, Rangaswamy cup जो कि राष्ट्रीय चैंपियनशिप होता है और गुरु नानक ट्रॉफी। ये सारी के सारे ट्रॉफियां दोस्तों हॉकी में दी जाती है। किसमें? हॉकी में दी जाती हैं। आगे बढ़ते हैं हम लोग। और क्या क्या है दोस्तों हमारा, एक है डेविस कप, ध्यान रखिएगा, जो कि लाल टेनिस में दी जाती है, जो कि पुरुषों के द्वारा खेला जाता है। लास्ट पॉइंट है federation cup, India gold cup, grand champions cup और सुपर चैलेंज कप, चारों के चारों मोस्ट इंपॉर्टेंट हैं जो कि वॉलीबॉल में दिए जाते हैं। किस में दिए जाते हैं? वॉलीबॉल में दिए जाते हैं। ये सीट अगर आप हमारी कवर रखेंगे तो यहाँ से आपके क्वेश्चन ना मिस होंगे और ना ही आप लोगों को तुक्का लगाना पड़ेगा। सब्सक्राइब करें दोस्तों आप हमारी स्टडी चैनल SHIVKRUPA CLASSES को इसी तरह के वीडियोज़ के लिए। आगे बढ़ते हैं हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन क्या लगा हुआ है दोस्तों, धन विधेयक की परिभाषा संविधान के किस अनुच्छेद में वर्णित है? क्वेश्चन कहाँ से आया हुआ है? पॉलिटी से आया हुआ है। अब पॉलिटी से क्वेश्चन आया हुआ है, इसको हम लोग सॉल्व करेंगे और मोस्ट वन जो पॉलिटी के क्वेश्चंस बनते हैं आपके एग्जाम में बार बार पूछे जाते हैं, उन सभी प्रश्नों को हम लोग एक साथ कवर करेंगे। क्वेश्चन क्या है, धन विधेयक की परिभाषा संविधान के किस अनुच्छेद में वर्णित है? करेक्ट आंसर होगा अनुच्छेद 110 में। किसमें? अनुच्छेद 110 में। अब चलिए पॉलिटी के मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्नों को हम लोग एक साथ कवर करना शुरू करते हैं। ध्यान देंगे, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन सारे लगे हुए हैं। पहला क्वेश्चन है दोस्तों, संविधान सभा की प्रथम बैठक कब हुई थी? करेक्ट आंसर होगा 9 दिसंबर 1946 को। कब? 9 दिसंबर 1946 को। नेक्स्ट है, भारतीय संविधान सभा, भारतीय संविधान को कब अंगीकृत किया गया? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आप जानते हैं संविधान सभा की प्रथम बैठक, उसके बाद इसको अंगीकृत यानी पारित कब किया गया? तो 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को। डेट जरूर ध्यान रखेंगे, यहाँ पे डेट से भी रिलेटेड क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। अगला है, संविधान निर्माण के समय प्रारूप समिति के अध्यक्ष कौन थे? तो डॉक्टर बी आर अंबेडकर कौन थे? कौन? Doctor B R Ambedkar. Next है, भारतीय संविधान सभा के अस्थायी अध्यक्ष कौन थे? तो सच्चिदानंद सिन्हा थे। कौन थे? सच्चिदानंद सिन्हा। आगे बढ़ेंगे हम लोग। अगला क्वेश्चन क्या है दोस्तों, भारतीय संविधान सभा में उद्देश्य प्रस्ताव किसने प्रस्तुत किया? करेक्ट आंसर होगा पंडित जवाहरलाल नेहरू ने। नेक्स्ट है, भारतीय संविधान में वर्णित मूल अधिकार किस देश के संविधान से लिया गया है? करेक्ट आंसर होगा संयुक्त राज्य अमेरिका के संविधान से। नेक्स्ट है, भारतीय संविधान में वो समवर्ती सूची की प्रेरणा किस देश के संविधान से ली गई है? तो ये ऑस्ट्रेलिया से ली गई है। वह भारतीय संविधान में एकल नागरिकता का प्रावधान किस देश के संविधान से लिया गया? तो ये ब्रिटेन से लिया गया। तीनों मोस्ट इंपॉर्टेंट हैं, मूल अधिकार, समवर्ती सूची और एकल नागरिकता।
नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है दोस्तों, वार्षिक वित्तीय विवरण जिसे हम लोग बजट के नाम से जानते हैं। वास्तव में बजट शब्द का संविधान में कहीं पर भी कोई प्रावधान नहीं है, इसे वार्षिक वित्तीय विवरण के नाम से जाना जाता है। इसका वर्णन भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में है? तो करेक्ट आंसर होगा अनुच्छेद 112 में। अगला है, धन विधेयक की परिभाषा संविधान के किस अनुच्छेद में वर्णित है? तो करेक्ट आंसर होगा अनुच्छेद 110 में। नेक्स्ट है, अस्पृश्यता कांड का वर्णन संविधान के किस अनुच्छेद में है? हाईलाइटेड क्वेश्चन है, आप लोग जानते हैं, अनुच्छेद 17 में है। वह लास्ट क्वेश्चन है यहाँ से दोस्तों, संसद के गठन का प्रावधान संविधान के किस अनुच्छेद में वर्णित है? करेक्ट आंसर होगा अनुच्छेद उन्यासी में। किसमें? अनुच्छेद उन्यासी में। आगे बढ़ेंगे हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन क्या है दोस्तों हमारा, भारत में त्रिस्तरीय पंचायती राज प्रणाली का प्रस्ताव किसने दिया? करेक्ट आंसर होगा बलवंत राय मेहता समिति के द्वारा। ध्यान रखेंगे, बलवंत राय मेहता समिति किससे संबंधित है, बार बार पूछा था क्वेश्चन डायरेक्टली, तो पंचायती राज व्यवस्था से। इन्होंने ही त्रिस्तरीय पंचायती राज प्रणाली का सुझाव दिया था, जिसमें थे ग्राम पंचायत, क्षेत्र पंचायत, ब्लॉक व जिला पंचायत। अगला क्वेश्चन भी इसी से रिलेटेड है, तिहत्तरवां संविधान संशोधन कब हुआ था? तो उन्नीस सौ बानवे में। ये भी पंचायती राज व्यवस्था से रिलेटेड है। नेक्स्ट है, भारतीय संसद के संयुक्त सत्र की अध्यक्षता कौन करता है? तो लोकसभा अध्यक्ष के द्वारा की जाती है। दोस्तों ध्यान रखें, संसद के संयुक्त सत्र को बुलाने का अधिकार या शक्तियां ये राष्ट्रपति को प्राप्त हैं। संसद के संयुक्त सत्र को संबोधित करने का अधिकार या शक्तियां ये भी राष्ट्रपति को प्राप्त हैं। और जो संसद का निचला सदन है यानी लोकसभा, उसे भंग करने का अधिकार या शक्तियां ये भी राष्ट्रपति को प्राप्त हैं। लेकिन जब अध्यक्षता की बात होगी यानी कि संसद के संयुक्त सत्र की अध्यक्षता किसके द्वारा की जाती है, तब आपका करेक्ट आंसर लोकसभा अध्यक्ष होगा। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन है दोस्तों, भारतीय संविधान के किस भाग में मौलिक अधिकारों का वर्णन है? करेक्ट आंसर होगा भाग तीन में। किसमें? भाग तीन में। आगे बढ़ते हैं हम लोग। अगला क्वेश्चन क्या है दोस्तों आपका, संविधान के किस अनुच्छेद के तहत भारत में राष्ट्रपति पर महाभियोग चलाया जा सकता है? करेक्ट आंसर होगा अनुच्छेद इकसठ में। सुपर क्वेश्चन आर्टिकल से आ रहे हैं। अगला है, किस अनुच्छेद के अंतर के तहत मंत्रीगण सामूहिक रूप से लोकसभा के प्रति उत्तरदायी होते हैं? तो अनुच्छेद पचहत्तर है। कौन सा है? अनुच्छेद पचहत्तर है। नेक्स्ट है, किस संविधान संशोधन द्वारा गोवा को पूर्ण राज्य का दर्जा दिया गया? तो छप्पनवां संशोधन था जो कि उन्नीस सौ सतासी में किया गया था। दोनों ध्यान रखेंगे, छप्पनवां संशोधन है उन्नीस सौ सतासी में किया गया था, इसी के द्वारा गोवा को पूर्ण राज्य का दर्जा दिया गया था। क्वेश्चन मोस्ट इंपॉर्टेंट है। अगला है, किस संशोधन द्वारा संपत्ति के अधिकार को मूल अधिकार से हटा दिया गया? तो चौवालीसवां संशोधन है जो कि उन्नीस सौ अठहत्तर में किया गया था। पूरी तरह से ध्यान रखेंगे। पीडीएफ के बारे में बात हो चुकी है। Bihar SSC plus Bihar police constable का आपका कंबाइन है। आरपीएफ कांस्टेबल वो एसआई एग्जाम 2024, एसएससी सीपीओ एसआई एग्जाम 2024 और यूपी पुलिस कांस्टेबल री एग्जाम 2024। आगे बढ़ते हम लोग। अगला क्वेश्चन आपका क्या है दोस्तों, वॉलीबॉल खेल के प्रत्येक पक्ष में कितने खिलाड़ी होते हैं? करेक्ट आंसर होगा छह खिलाड़ी। क्वेश्चन कहाँ से आया? जितने भी खेल हैं आप जानते हैं खिलाड़ियों की संख्या से आपका ट्रेंडिंग टॉपिक है, आपके एग्जाम में बराबर क्वेश्चन पूछे जाते हैं। एक सीट हमारी नीचे लगी हुई है, अगर आप इनको कवर कर लेते हैं तो यहाँ से कोई भी क्वेश्चन आपका मिस होने वाला नहीं है। क्वेश्चन क्या रखा गया है, वॉलीबॉल के खेल में प्रत्येक पक्ष में कितने खिलाड़ी होते हैं? तो छः खिलाड़ी होते हैं। अब ध्यान देंगे, सीट को ओर चलेंगे, इसे हम लोग कवर करेंगे पूरी तरह से।
दिया गया दोस्तों प्रमुख खेलों के एक पक्ष में खिलाड़ियों की संख्या। कंफ्यूजन बिल्कुल भी क्रिएट नहीं करने, विकल्प की कोई आवश्यकता नहीं है। विकल्प रखने से हमारे दोस्तों ये से पाठ्यक्रम एक साथ कभी कवर नहीं हो सकते और कंफ्यूजन आपको क्रिएट होगा। ध्यान देंगे। अब एक तरफ दिया गया खेल के नाम, दूसरी तरफ खिलाड़ियों की संख्या के नाम। पहला क्या है दोस्तों, रग्बी फुटबॉल। कैसे भी कॉन्सेंट्रेट होकर आप लोग इनको याद रखें, कुछ भी करें, ट्रिक लगाएं कोई या बार बार रट्टा मारें, पीडीएफ के थ्रू आप लोग रिवीजन करें, कुछ भी करें, क्वेश्चंस को आप लोगों को याद रखने होंगे। पहला रग्बी फुटबॉल जिसमें पंद्रह खिलाड़ी होते हैं, फिर हॉकी, उसके बाद में फुटबॉल और क्रिकेट, तीनों एक साथ ध्यान देंगे कि तीनों के तीनों में ग्यारह खिलाड़ी होते हैं। खो खो और बेसबॉल एक साथ देखेंगे, दोनों के दोनों में दोस्तों नौ खिलाड़ी होते हैं। जिम्नास्टिक में आपके आठ खिलाड़ी होते हैं। नेटबॉल, कबड्डी और वाटर पोलो तीनों एक साथ देखेंगे क्योंकि तीनों के तीनों में दोस्तों सात खिलाड़ी होते हैं। आगे बढ़ेंगे हम लोग। अगला आपका क्या है, वॉलीबॉल। वॉलीबॉल के प्रत्येक पक्ष में छह खिलाड़ी होते हैं। बास्केटबॉल के प्रत्येक पक्ष में पांच खिलाड़ी होते हैं। पोलो के प्रत्येक पक्ष में चार खिलाड़ी होते हैं और टेनिस एवं टेबल टेनिस के प्रत्येक पक्ष में एक या दो खिलाड़ी होते हैं। पूरी तरह से प्रिपेयर रहेंगे, कंफ्यूजन बिल्कुल भी क्रिएट नहीं करने हैं। आगे बढ़ते हैं हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन आपका क्या है दोस्तों, लाइफ डिवाइन नामक पुस्तक के लेखक कौन है? करेक्ट आंसर होगा अरविंद घोष। कौन है? अरविंद घोष है। क्वेश्चन कहाँ से आवे? जो महत्वपूर्ण पुस्तकें हैं, चाहे वो राष्ट्रीय लेखक के हों अंतर्राष्ट्रीय लेखक के हैं, आप जानते हैं आपके एग्जाम के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट है। यहाँ से आपके एग्जाम में बराबर क्वेश्चन बनते हैं, तो जितने मोस्ट इंपॉर्टेंट हैं सब एक साथ कवर हैं। क्वेश्चन रखा गया है लाइफ डिवाइन नामक पुस्तक के लेखक कौन है? करेक्ट आंसर होगा अरविंद घोष। अब चलिए इस सीट को हम लोग पूरी तरह से कवर करते हैं। ध्यान देंगे, एक तरफ देखा है महत्वपूर्ण पुस्तकें, दूसरी तरफ संबंधित राष्ट्रीय एवं अंतर्राष्ट्रीय लेखक के नाम। पहला क्या है, मुद्रा राक्षस, इनके लेखक विशाख दत्त हैं। अष्टाध्यायी लेखक पाणिनि हैं। राजतरंगिणी लेखक कल्हण है। अर्थशास्त्र लेखक चाणक्य या कौटिल्य हैं, इनके एक और नाम है विष्णुगुप्त, आप लोग जानते होंगे। गीत गोविंद के लेखक जयदेव हैं। वेल्थ ऑफ नेशंस के लेखक एडम स्मिथ हैं। पॉलिटिक्स के लेखक अरस्तु हैं। आगे बढ़ेंगे हम लोग। अगला क्या है दोस्तों हमारा, मदर इंडिया। क्या है? मदर इंडिया, लेखक कैथरीन मेयो हैं। उसके बाद में Hind Swaraj, my experiment with truth और यंग इंडिया, तीनों के साथ देखेंगे क्योंकि तीनों के तीनों के लेखक दोस्तों महात्मा गांधी हैं। केसरी के लेखक बाल गंगाधर तिलक हैं। द डिस्कवरी ऑफ इंडिया के लेखक पंडित जवाहरलाल नेहरू हैं। कॉमनवेल्थ के लेखक एनी बेसेंट हैं। इंडिया डिवाइडेड के लेखक राजेंद्र प्रसाद हैं। अल हिलाल के लेखक अबुल कलाम आज़ाद हैं। कौन है? अबुल कलाम आज़ाद हैं। आगे बढ़ेंगे हम लोग। कामायनी के लेखक जयशंकर प्रसाद है। यामा के लेखक महादेवी वर्मा हैं। उसके बाद में मेघदूत, कामकुमार संभवम और अभिज्ञान शाकुंतलम, तीनों के साथ देखेंगे, मोस्ट इंपॉर्टेंट है। तीनों के तीनों दोस्तों के लेखक कालिदास हैं। पद्मावत के लेखक मलिक मोहम्मद जायसी हैं और आईन अकबरी व अकबरनामा दोनों एक साथ देखेंगे क्योंकि इनके लेखक अबुल फजल है। पूरी तरह से आप लोग प्रिपेयर रहेंगे। पीडीएफ के लिए व्हाट्सअप नंबर लगा हुआ है हमारा। चलते हम लोग अगले क्वेश्चन की ओर।
अगला क्वेश्चन क्या है दोस्तों आपका, ध्यान देंगे आप लोग। क्वेश्चन रखा गया है इंडोनेशिया की राजधानी व मुद्रा क्या है। आप जानते हैं यहाँ से भी बराबर आपके एग्जाम में क्वेश्चन बनेंगे। यहाँ भी हम विशेषकर आपकी एशिया महाद्वीप को कवर किए हैं, क्योंकि जितने भी रिलेटेड आपके भारत एवं पड़ोसी देश, ये आपका पाठ्यक्रम है, यहाँ से आपके एग्जाम में बराबर क्वेश्चन देखने को मिलेंगे। तो क्वेश्चन रखा गया इंडोनेशिया की राजधानी व मुद्रा क्या है। करेक्ट आंसर होगा इसकी राजधानी आपकी जकार्ता है और मुद्रा रुपया है। क्या है? रुपया है। अब चलिए एक साथ हम लोग कवर करेंगे विभिन्न देशों के जो हमारे एशिया महाद्वीप के हैं उनकी राजधानी एवं मुद्रा के नाम। पूरी तरह से अपडेट रहेंगे आप लोग, कंफ्यूजन बिल्कुल भी क्रिएट नहीं करने हैं और ऐसे क्वेश्चन विकल्प के थ्रू कभी भी याद नहीं हो सकते। तो चलिए शुरू करते हैं हम लोग इस सीट को कवर करना। पहला क्या दोस्तों, बांग्लादेश, राजधानी इसकी ढाका है और मुद्रा इसकी टका है। फिर है भूटान, भूटान की राजधानी थिम्पू है, राजधानी इसकी थिम्पू और मुद्रा क्या है, नगुल ट्रम है। नेक्स्ट है नेपाल, राजधानी काठमांडू है और इसकी मुद्रा रुपया है। कुछ भी करे, कोई ट्रिक लगाए, रट्टा मारे, या जितने लोग पीडीएफ नहीं, हम कहेंगे दोस्तों कि आप अंडरलाइन लगा के स्टडी करें। ऐसा करने से कम से कम समय में अच्छे खासे ढंग से आपकी प्रिपरेशन कंप्लीट हो जाएगी और कन्फ्यूज़न बिल्कुल भी क्रिएट नहीं होगा। उसके बाद पाकिस्तान, राजधानी इस्लामाबाद, मुद्रा रुपया है। अफगानिस्तान, इसकी राजधानी काबुल है और मुद्रा अफगानी है। आगे बढ़ेंगे हम लोग। नेक्स्ट क्या है दोस्तों हमारा, चीन। चीन की राजधानी क्या है, बीजिंग है, मुद्रा युआन है। ईरान, राजधानी तेहरान है, मुद्रा रियाल है। इराक, राजधानी बगदाद है, मुद्रा दिनार है। इंडोनेशिया, राजधानी जकार्ता है और मुद्रा रुपया है। नेक्स्ट है बहरीन, राजधानी मनामा है और इसकी मुद्रा दिनार है। मंगोलिया, राजधानी उलान बटोर है, मुद्रा तुगरिक है। क्या है? तुगरिक है। आगे बढ़ेंगे हम लोग। अगला क्या दोस्तों, मालदीव, राजधानी माले है और इसकी मुद्रा रुफिया है। क्या है? रुफिया है। नेक्स्ट है लेबनान, राजधानी बेरूत है, मुद्रा पाउंड है। कुवैत, राजधानी कुवैत सिटी है, मुद्रा दिनार है। वियतनाम, राजधानी हनोई है, मुद्रा डाग है। ओमान, राजधानी मस्कट है, मुद्रा रियाल है। क्या है? रियाल है। थोड़े और रह गए हैं, चलेंगे अगले क्वेश्चन की ओर। क्या है दोस्तों, जापान है, राजधानी टोक्यो है, मुद्रा एन है। फिर है कतर, राजधानी दोहा है, मुद्रा है कि रियाल है। फिर है दोस्तों तुर्की, राजधानी इसकी अंकारा है, मुद्रा इसकी क्या है, लीरा है। क्या है? लीरा है। पूरी तरह से आप लोग अपडेट रहेंगे। भारत में पड़ोसी देश के विशेषकर ये इसको बनाया गया है। अभी इसमें एक सीट और दिया जाएगा। पीडीएफ के लिए व्हाट्सअप नंबर हमारा लगा हुआ है। चलते हम लोग अगले क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन क्या रखा गया है दोस्तों हमारा, रामकृष्ण मिशन की स्थापना किसने की थी? करेक्ट आंसर होगा स्वामी विवेकानंद ने। आपकी स्टेटिक से आया हुआ है, तो क्या करेंगे हम लोग, यहाँ पे आपके जीके के जितने भी टॉपिक से क्वेश्चन बनते हैं, चाहे आपका हिस्ट्री हो, पॉलिटी हो, आपका इकोनॉमिक्स हो, उसके बाद में आपका जियोग्राफी हो, आपके सारे विविध के चैप्टर्स हो, आपके जनरल साइंस हो, करंट हो, उसके बाद में आपका जनरल साइंस, जितने भी मोस्ट और क्वेश्चंस बनते हैं आपके सभी वनडे एग्जाम में बार बार पूछे जाते हैं, रिपीट होते रहते हैं, जिनका ट्रेंड इजी टू मॉडरेट है, हाईलाइटेड है, उन सभी प्रश्नों को एक साथ कवर किया गया है। ध्यान से देखेंगे दोस्तों, कॉन्स्टेंट होकर सॉल्व करेंगे। एक एक क्वेश्चन यहाँ पे सुपर रखा गया है। चलिए इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस की ओर हम लोग बढ़ते हैं। पहला क्वेश्चन है आपका, हाइड्रोफोबिया रोग उत्पन्न होता है, वाहक क्या है इसका? विषाणु द्वारा उत्पन्न होता है, पूरी तरह से ध्यान रखेंगे।
नेक्स्ट है, आलू में मोजेक रोग का कारक तत्व है, तो ये भी विषाणु है, पूरी तरह से ध्यान रखेंगे। नेक्स्ट है, फाइकोलॉजी में किसका अध्ययन किया जाता है? करेक्ट आंसर होगा शैवाल का। नेक्स्ट है, फूलों के संवर्धन के विज्ञान को क्या कहते हैं? करेक्ट आंसर होगा फ्लोरिकल्चर। रिवीजन जरूर करेंगे आप लोग। आगे बढ़ते हैं हम लोग, अगला क्वेश्चन है हमारा, डेंड्रोलॉजी का संबंध किससे है? करेक्ट आंसर होगा झाड़ियों के अध्ययन से। किससे है? झाड़ियों के अध्ययन से। नेक्स्ट है, पोडोलॉजी में किसका अध्ययन किया जाता है? करेक्ट आंसर होगा भूमि का। किसका? भूमि का। नेक्स्ट है, नाशपाती का कौन सा भाग खाया जाता है? करेक्ट आंसर होगा गूदेदार पुष्पासन। एक एक क्वेश्चन आप लोग जानते हैं कीमत क्या है। अगर क्वेश्चन मिस होंगे तो हम कितने रैंक नीचे आएंगे, अगर क्वेश्चन गलत होंगे तो दोस्तों निगेटिव मार्किंग अलग से झेलनी पड़ती है। नेक्स्ट है, किस पौधे में बीज होता है लेकिन फल नहीं होता? तो साइकस है। क्या है? साइकस है। नेक्स्ट है, सौर विकिरण यानी कि सोलर रेडिएशन किसके द्वारा मापा जाता है? करेक्ट आंसर होगा पायरोमीटर के द्वारा। किसके द्वारा? पायरोमीटर के द्वारा। नेक्स्ट है, किसके द्वारा जल का शुद्धिकरण किया जाता है? करेक्ट आंसर होगा क्लोरीन के द्वारा। किसके द्वारा? क्लोरीन के द्वारा। नेक्स्ट है, राष्ट्रीय रासायनिक प्रयोगशाला कहाँ पर स्थित है? करेक्ट आंसर होगा पुणे में। कहाँ पे? पुणे में। अगला है, फ्रीयान का रासायनिक नाम क्या है? करेक्ट आंसर होगा क्लोरोफ्लोरोकार्बन। क्या? क्लोरोफ्लोरोकार्बन। आगे बढ़ते हैं हम लोग। अगला क्वेश्चन दोस्तों आपका है, समुद्री जल से नमक किस विधि द्वारा तैयार किया जाता है? करेक्ट आंसर होगा वाष्पीकरण के द्वारा। किसके द्वारा? वाष्पीकरण के द्वारा। नेक्स्ट है, एनीमिया रोग किसकी कमी से होता है? करेक्ट आंसर होगा आयरन की कमी से। किसकी कमी से? आयरन की कमी से। नेक्स्ट है, चुंबकीय डिस्क पर किस पदार्थ की परत होती है? करेक्ट आंसर होगा आयरन ऑक्साइड्स की। वह इसी से मिलता जुलता क्वेश्चन है, इंटीग्रेटेड सर्किट चिप पर किसकी परत होती है? तो सिलिकॉन की होती है। पूरी तरह से ध्यान रखेंगे, कंफ्यूजन बिल्कुल भी क्रिएट नहीं करने हैं। अगला है, डायनेमो किस सिद्धांत पर आधारित है? करेक्ट आंसर होगा फैराडे के नियम पर। नेक्स्ट है, भारत का प्रथम परमाणु रिएक्टर किस नाम से जाना जाता है? करेक्ट आंसर होगा अप्सरा के नाम से। स्टेटिक का क्वेश्चन है, ध्यान रखेंगे। नेक्स्ट है, हाइड्रोजन बम किस सिद्धांत पर आधारित है? करेक्ट आंसर होगा नाभिकीय संलयन की प्रक्रिया पर। नेक्स्ट है, मैनोमीटर के द्वारा किसकी माप की जाती है? करेक्ट आंसर होगा गैसों का जो दबाव होता है इसकी माप मैनोमीटर के द्वारा की जाती है। आगे बढ़ते हम लोग। अगला क्वेश्चन आपका रखा गया दोस्तों, Govind Swami Pillai most important question का संबंध किस वाद्य से है? करेक्ट आंसर होगा वायलिन से। नेक्स्ट है, कजरी किस राज्य का प्रसिद्ध लोक नृत्य है? करेक्ट आंसर होगा उत्तर प्रदेश का। अगला है, बाउल किस राज्य का प्रसिद्ध लोक नृत्य है? करेक्ट आंसर होगा पश्चिम बंगाल का। नेक्स्ट है, नासिक किस नदी के तट पर स्थित है? करेक्ट आंसर होगा गोदावरी। किस नदी के तट पर? गोदावरी। अगला है, जाकिर हुसैन का संबंध किस वाद्य से है? करेक्ट आंसर होगा तबला से। नेक्स्ट है, महान न्यायवादी की नियुक्ति किस अनुच्छेद के अंतर्गत की जाती है? करेक्ट आंसर होगा अनुच्छेद 76 के द्वारा। मोस्ट क्वेश्चन ध्यान रखेंगे। भारत का प्रथम विधि अधिकारी महान्यायवादी अटॉर्नी जनरल ऑफ इंडिया, जिसका वर्णन भारतीय संविधान के अनुच्छेद 76 में है। अगला पुलिस व्यवस्था की सूची का विषय है। करेक्ट आंसर होगा राज्य सूची का। नेक्स्ट है, पाटलिपुत्र नगर की स्थापना किसने की थी? करेक्ट आंसर होगा उदयन ने। किसने की थी? उदयन ने। आगे बढ़ेंगे हम लोग।
अगला क्वेश्चन है आपका, अशोक के शिलालेखों को सर्वप्रथम किसने पढ़ा? करेक्ट आंसर होगा जेम्स प्रिंसेप ने। नेक्स्ट है, अशोक ने कलिंग पर कब आक्रमण किया था? करेक्ट आंसर होगा दो सौ इकसठ ईसा पूर्व में। सुपर क्वेश्चन है आपके एग्जाम के लिए। अगला है, चरक किसके दरबार का प्रसिद्ध चिकित्सक था? करेक्ट आंसर होगा कनिष्क के। नेक्स्ट है, तृतीय बौद्ध संगीति का आयोजन किसके शासनकाल में हुआ था? तो सम्राट अशोक के। कहाँ पे हुआ था ये आप लोग कमेंट करके बताएंगे। अगला है, बृहदेश्वर मंदिर का निर्माण किसने करवाया था? करेक्ट आंसर होगा राजराज प्रथम ने। नेक्स्ट है, सिजदा एवं पाबोस प्रथा किसने चलवाई? करेक्ट आंसर होगा बलबन ने। नेक्स्ट है, अस्थायी सेना की प्रथा किसने प्रारंभ की? करेक्ट आंसर होगा अलाउद्दीन खिलजी ने। नेक्स्ट है, अष्ट दिग्गज किसके दरबार में रहते थे? करेक्ट आंसर होगा कृष्णदेव राय के। किसके दरबार में? कृष्णदेव राय के। आगे बढ़ेंगे हम लोग। अगला क्वेश्चन है दोस्तों आपका, विजयनगर साम्राज्य के अवशेष कहाँ से प्राप्त हुए? करेक्ट आंसर होगा हम्पी से। नेक्स्ट है, कबीर के उपदेशों का संग्रह है। करेक्ट आंसर होगा बीजक। नेक्स्ट है, अद्वैतवाद के प्रवर्तक कौन थे? करेक्ट आंसर होगा शंकराचार्य। नेक्स्ट है, हुमायूं नामा की रचना किसने की थी? करेक्ट आंसर होगा गुलबदन बेगम ने। आगे बढ़ेंगे हम लोग। शेरशाह का मकबरा कहाँ पर स्थित है? करेक्ट आंसर होगा सासाराम बिहार में। नेक्स्ट है, अकबर नामा की रचना किसने की थी? करेक्ट आंसर होगा अबुल फजल ने। मोस्ट क्वेश्चन है। नेक्स्ट, खालसा पंथ की स्थापना किसने की थी? करेक्ट आंसर होगा गुरु गोविंद सिंह ने। नेक्स्ट है, भारत में मनसबदारी प्रथा किसने प्रारंभ की? करेक्ट आंसर होगा अकबर ने। ऐसे क्वेश्चन है दोस्तों जो कि आपके एग्जाम में बराबर देखने को मिलेंगे। अगला है, सहायक संधि किसने लागू की थी? करेक्ट आंसर होगा लॉर्ड वेलेजली ने। नेक्स्ट है, वर्नाक्यूलर प्रेस एक्ट किसने लागू किया? करेक्ट आंसर होगा लॉर्ड लिटन ने। नेक्स्ट है, दस मई अठारह सौ सत्तावन डेट भी जरूर ध्यान रखेंगे, को सिपाही विद्रोह कहाँ से प्रारंभ हुआ? करेक्ट आंसर होगा मेरठ से। नेक्स्ट है, सत्यार्थ प्रकाश किसकी कृति है? करेक्ट आंसर होगा स्वामी दयानंद सरस्वती की। आगे बढ़ेंगे हम लोग। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, तत्वबोधिनी सभा के संस्थापक कौन थे? करेक्ट आंसर होगा देवेंद्र नाथ टैगोर। नेक्स्ट है, अभिनव भारत के संस्थापक कौन थे? करेक्ट आंसर होगा वी डी सावरकर। नेक्स्ट है, गणपति एवं शिवाजी उत्सव किसने प्रारंभ किया? करेक्ट आंसर होगा बाल गंगाधर तिलक ने। नेक्स्ट है, टिहरी बांध परियोजना किस नदी पर स्थित है? करेक्ट आंसर होगा भागीरथी नदी। ये आपके लिए दोस्तों सुपर क्वेश्चन है और रैपिड फायर के जरिए कवर करवाए जा रहे हैं। अगला है, इडुक्की परियोजना किस नदी पर संचालित है? करेक्ट आंसर होगा पेरियार नदी। नेक्स्ट है, ओजोन परत किस मंडल में स्थित है? करेक्ट आंसर होगा समताप मंडल में। नेक्स्ट है, मौसम संबंधी घटनाएं किस मंडल में घटित होती हैं? करेक्ट आंसर होगा क्षोभ मंडल में। अगला है, नरसिंहम समिति का संबंध किससे है? करेक्ट आंसर होगा बैंकिंग सुधार से। किससे? बैंकिंग सुधार से। आगे बढ़ेंगे हम लोग। अगला क्वेश्चन क्या है दोस्तों, वित्त आयोग के गठन का प्रावधान किस अनुच्छेद में है? करेक्ट आंसर होगा अनुच्छेद दो सौ अस्सी में। नेक्स्ट है, राष्ट्रीय विकास परिषद यानी कि एनडीसी की स्थापना कब हुई थी? करेक्ट आंसर होगा उन्नीस सौ बावन में। नेक्स्ट है, उर्वशी के रचनाकार कौन है? करेक्ट आंसर होगा रामधारी सिंह दिनकर।
नेक्स्ट है, सिद्धांत शिरोमणि पुस्तक की रचना किसने की थी? करेक्ट आंसर होगा भास्कराचार्य ने। नेक्स्ट है, गीतांजलि के रचनाकार कौन है? करेक्ट आंसर होगा रविंद्रनाथ टैगोर। अगला है, साकेत की रचना किसने की थी? करेक्ट आंसर होगा मैथिली शरण गुप्त ने। नेक्स्ट, भारत किस प्रकार की अर्थव्यवस्था का उदाहरण है? करेक्ट आंसर होगा मिश्रित अर्थव्यवस्था। नेक्स्ट है, सत्रिया किस राज्य का प्रसिद्ध शास्त्रीय नृत्य है? करेक्ट आंसर होगा असम का। कहाँ का? असम का। आगे बढ़ते हम लोग। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, कलिंग पुरस्कार किस क्षेत्र में दिया जाता है? करेक्ट आंसर होगा विज्ञान के क्षेत्र में। नेक्स्ट है, बुकर पुरस्कार किस क्षेत्र में दिया जाता है? करेक्ट आंसर होगा साहित्य के क्षेत्र में। अगला है, ज्ञानपीठ पुरस्कार किस क्षेत्र में दिया जाता है? करेक्ट आंसर होगा साहित्य के क्षेत्र में। वह पुलित्जर पुरस्कार किस क्षेत्र में जाता है? करेक्ट आंसर होगा पत्रकारिता के क्षेत्र में। जो भी टॉपिक यहाँ पे उठाए जा रहे हैं दोस्तों, आप ध्यान से देखिए, उन टॉपिक को वहीं पे कंप्लीट कर दिया जा रहा है, जितने सुपर क्वेश्चन बनते हैं वहाँ से। अगला है, संतोष ट्रॉफी किस खेल से संबंधित है? करेक्ट आंसर होगा फुटबॉल से। अगला, विटामिन ए का रासायनिक नाम क्या है? करेक्ट आंसर होगा रेटिनॉल। नेक्स्ट है, विटामिन डी का रासायनिक नाम क्या है? करेक्ट आंसर होगा कैल्सीफेरॉल। अगला, किस विटामिन की कमी से रक्त का थक्का नहीं जमता है? करेक्ट आंसर होगा विटामिन के। क्या है? विटामिन के। आगे बढ़ेंगे हम लोग, थोड़े और रह गए हैं दोस्तों, क्या क्या है? नेक्स्ट है दोस्तों हमारा हड़प्पा कालीन स्थल क्या है दोस्तों? एक मिनट, क्वेश्चन है दोस्तों, हड़प्पा कालीन स्थल लोथल किस नदी के तट पर स्थित था? करेक्ट आंसर होगा भगवा नदी। Most number question. Next है, कालिदास किस दरबार में रहते, किसके दरबार में रहते थे? करेक्ट आंसर होगा चंद्रगुप्त विक्रमादित्य। अगला है, राष्ट्रकूट वंश की स्थापना किसने की थी? करेक्ट आंसर होगा दंती दुर्ग ने। अगला है, आर्य समाज की स्थापना किसने की थी? करेक्ट आंसर होगा स्वामी दयानंद सरस्वती ने। नेक्स्ट, रामकृष्ण मिशन की स्थापना किसने की थी? करेक्ट आंसर होगा स्वामी विवेकानंद ने, जो कि हमारा क्वेश्चन था। नेक्स्ट, सत्यशोधक समाज की स्थापना किसने की थी? करेक्ट आंसर होगा ज्योतिबा फूले ने। अगला, श्वेत क्रांति का संबंध किससे? करेक्ट आंसर होगा दुग्ध उत्पादन से। नेक्स्ट, पंजाब केसरी किस महापुरुष का लोकप्रिय उपनाम है? करेक्ट आंसर होगा लाला लाजपत राय का। किसका? लाला लाजपत राय का। आगे बढ़ेंगे हम लोग। अगला क्वेश्चन क्या है दोस्तों, प्रवासी भारतीय दिवस किस तिथि को मनाया जाता है? करेक्ट आंसर होगा 9 जनवरी को। अगला, अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस किस तिथि को मनाया जाता है? करेक्ट आंसर होगा 8 मार्च को। नेक्स्ट है, विश्व विरासत दिवस किस तिथि को मनाया जाता है? करेक्ट आंसर होगा 18 अप्रैल को। वहाँ लास्ट क्वेश्चन है यहाँ से, पृथ्वी दिवस किस तिथि को मनाया जाता है? करेक्ट आंसर होगा 22 अप्रैल को। कब? 22 अप्रैल को। तो ये थे दोस्तों इस सीरीज के टॉप एमसीक्यूज के प्रश्न, जिनको यहाँ पे हम लोगों ने सॉल्व किए हैं। उम्मीद है दोस्तों आप सभी लोगों ने सॉल्व किए होंगे और देखे होंगे कि यहाँ से आपके कितने प्रश्न सही हो रहे हैं। तो दोस्तों इसी तरह के वीडियोस के लिए आप हमारे स्टडी चैनल SHIVKRUPA CLASSES से जुड़े चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि हमारे द्वारा दिए जाने वाले सभी वीडियोस आप क्रम से सबसे पहले देख सकें। तो मिलते हैं दोस्तों हम नेक्स्ट वीडियोस में। Thanks for watching.